हम अक्सर पूरिया बनाते ही रहते हैं किसी भी फेस्टिवल पर या किसी स्पेशल ओकीजन पर आज हम स्पेशल पालक की हरी हरी पूरिया बनाएंगे जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और पालक तो हम सबको खाना ही चाहिए क्योंकि ये बहुत ही हल्दी होता है बच्चों को तो पालक पूरी बना कर जरूर खिलाईए यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तो चलिए शुरू करते हैं पालक पूरी बनाना पालक पूरी बनाने के लिए मैंने यहां एक बंडल या 300 ग्राम पालक लिया है और मैंने पालक को अच्छे से धोलिया है सबसे पहले हम गैस पर एक पतीले में पानी को घरम होने के लिए रख देंगे और पानी पतीले में इतना डालना है कि पालक उसमें डूब जाए जैसे ही पानी में हलका सा उबाला जाए तो आप इसमें पालक को डाल दीजिए और इसे अच्छे से डूबो देंगे ताकि पालक थोड़ा सौफ्ट हो जाए बस इसे आप 2-3 मिनट के लिए ही उबन ले दे लगबग 3 मिनट हो गए है ये देखिए पालक सौफ्ट हो गया है अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और पालक को चिम्टे की सहायता से ऐसे पकड़ कर चलनी में डालते जाएंगे ये देखिए मैंने सारे पालक को चलनी में निकाल लिया है अब इसे ठंडा होने देंगे पालक की ठंडा होने पर हम इसे एक ग्राइंडर जार में डाल देंगे अब हम इसमें डालेंगे 3 हरी मिर्च और थोड़ा सा अदरक लगबग 1 इंच का टुकड़ा और बिना पानी के इसका एक fine paste बना लेंगे आप चाहिए तो इसमें 2 या 3 टेबल स्पून पानी डाल सकते हैं ये देखे मेने से बिलकुली बारिक पीस लिया है ये देखे कितना बढ़िया हरा हरा पालक पिसा है अब एक प्रात में 2 कटोरी गेहु का अटा लेंगे और इसे चलनी से छान लेंगे अब हम इसमें आदा चमच याद स्वादा नुसा नमक डालेंगे साथ ही half टेबल स्पून अजवाइन डालेंगे अजवाइन को ऐसे मसल कर डालें और मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ टेबल स्पून तिल सर्दियों में तिल खाना बहुत ही अच्छा होता है और इससे पूरी का टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है अब इन सब को मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें पालक के पेस्ट को डाल देते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लें मिक्सर जार में जो पालक लगा हुआ था उसमें मैंने पानी को डाल दिया था ये वही हरा पानी है यहां मैं आदे कप से भी कम पानी यूज कर रही हूँ आप जितना पानी आटा गुनने के लिए ज़रूरी होगा उतना ही पानी आप इसमें एड कीजिएगा अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इसका एक डो त्यार कर लेंगे डो आपको ऐसे ही बनाना है जैसे कि आप नॉर्मली पूरी बनाने के लिए आटा गुनते हैं जितना आप आटे को अच्छे से गुंदेंगे यानि मसल मसल कर त्यार करेंगे उतनी ही पूरी फुली फुली और बढ़िया बनेगी यानि पूरी का फूलना आटे के गुंदने पर डिपेंड करता है जितना अच्छा आटा गुंदा होगा पूरी भी उतनी ही अच्छी खुलेगी अब एक छोटा चमच ओयल डालिए ओयल से इसे अच्छे से कोट कर लीजिए और एक बार फिर अच्छे से मसल कर इसे 15 मिनट के लिए सेट होने के लिए रग दे जिससे आटा बहुत ही बढ़िया हो जाएगा 15 मिनट हो गए हैं ये देखे दो अच्छे से त्यार हो गया है अब एक पेड़ा लेंगे हतेली के बीच में रखकर दबाते हुए से गोल कर ले अब आप एक चकले पर थोड़ा ओयल लगाकर इसे चिकना कर ले जिससे की पूरी चिपकेगी नहीं आप बेलन पर भी थोड़ा ओयल लगा ले अब इसे हलके हाथ से गुमाते हुए इस तरह से उठाएं और फिर गुमाएं इस तरह से आप पूरी को हर तरफ से बराबर बेल लें ये देखे मैंने पूरी को बेल लिया है अब मैं आपको पूरी बेलने की मशीन से पूरी बनाना बताती हूँ इस पर सबसे पहले ओयल लगा ले उपर की तरफ भी ओयल लगा ले अब एक पेड़े को इस तरह से रखिए और इसे इस तरह से प्रेस कर दीजिए ये देखे इसे ऐसे प्रेस कर दीजिए ये देखे पूरी बन कर त्यार है ये दिखने में जितनी सुन्दर लग रही है खाने में भी ये उतनी ही टेस्टी होती है अब इसे तनले के प्रोसेस पर चलते हैं तेल को मैंने पहले से ही गरम होने के लिए रख दिया था अब इसमें एक छोटा टुकरा डाल कर देखते हैं आठे का टुक्रा देख़े उपर आ गया है, इट में अच्छे से गरम हो गया है अब पूरी को तेल में डाल देते हैं यदि तेल अच्छे से गरम नहीं होगा तो पूरी फूलेगी नहीं और तेल भी जाधा पी लेगी जब पूरी उपर आ जाए तो एक स्टेनर से इसे ऐसे धीरे-धीरे प्रेस कीजिए तो ये फूल जाएगी आप देख सकते हैं कि पूरी एकदम फूल गई है और कलर भी कितना सुन्दर आया है अब इसे उलटते पलटते हम हलका गोल्डन ब्राउन करेंगे अब देखी ये बन गई है अब इसे एक प्लेट पर निकाल लेते हैं और इसी तरह से दूसरी पूरी भी फ्राई कर लेते हैं यदि आटा बढ़िया गुंदा हो और तेल अच्छा गरम हो तो पूरी ज़रूर फूलेगी मेरे के कितनी अच्छे से फूल रही है आप चाहे एक साथ दो पूरियां भी फ्राई कर सकते हैं जितना कडाही में स्पेस हो आप उतनी पूरियां एक साथ तल सकते हैं ये लीजिए हमारी गरमा गरम पूरियां बन कर त्यार हैं फुली फुली और पालक की हरी पूरी आप भी बना कर खाईए और मुझे भी बताईए कि आपकी पालक की पूरी कैसी बनी यदि आपको मेरी पालक पूरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज मेरी रेसिपी को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन्स पाने के लिए बैल आइकन में आल पर क्लिक जरूर कर दीजिए थैंक यू